हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Art Khazana with Parul में। आज का जो हमारा ट्यूटोरियल है वो है COFFEE painting के ऊपर। आपको चाहिए सिर्फ एक पाउच कॉफ़ी या फिर एक spoon coffee, paint brushes and water. तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले अपनी शीट पे हमें मास्किंग टेप लगानी है। मैं यहाँ पे ए फाइव साइज शीट ले रही हूँ। ए फाइव का means half of A four. उसके बाद हमें कंपास से थ्री सर्कल्स बनाने हैं। फर्स्ट सर्कल जो होगा वो थोड़ा छोटा होगा, फिर सेम मिड पॉइंट से हमें दो सर्कल्स और बनाने हैं। यहाँ पे मैंने कॉर्नर्स में मास्किंग टेप लगाई है। अगर आपके पास मास्किंग टेप नहीं है तो आप नॉर्मल पेंटिंग को स्टार्ट कीजिए। थ्री सर्कल्स हमने बना लिए हैं। उसके बाद हमें पेटल्स बनाने हैं। We are making sunflower today, तो हमें पेटल्स बनाने हैं पूरे सर्कल में। पेटल के लिए आपको टू पॉइंट्स लेने हैं पहले, और जैसे मधुबनी पेंटिंग में हमने लोटस बनाया था सेम वैसे ही हम पेटल बनाएंगे। Curve and join, curve and join. जो लोअर पार्ट होगा पेटल का वो कर्वी होगा और अपर पार्ट होगा वो पॉइंटेड होगा। ऐसे ही हम पूरे सर्कल में बहुत सारे पेटल्स बना लेंगे।
उसके बाद जो कॉर्नर में हमने सर्कल बनाया था हमें उसमें ए बनाने हैं। जैसे हम ए फॉर एप्पल बनाते हैं, सेम वही शेप हमें सारे कॉर्नर में बनानी है। उसके बाद हमें दो स्टैंडिंग लाइंस बनानी है स्टेम के लिए। जो अपर पार्ट होगा उसमें थोड़ा ज्यादा गैप रखना है और लोअर पार्ट में हमें कम गैप रखना है। फिर दोनों साइड्स में हम लीव्स बनाएंगे। उसके बाद ये जो सर्कल्स हमने अपनी हेल्प के लिए बनाए थे आप उसको रब करेंगे। उसके बाद आप कोई पैलेट या फिर नॉर्मल प्लेट लेके कॉफी डालेंगे। सबसे पहला शेड जो हम बना रहे हैं कॉफी का, that is light, ठीक है। तो लाइट शेड के लिए हमें कम कॉफी और ज्यादा पानी यूज करना है, क्योंकि हम सिर्फ कॉफी यूज करने वाले हैं तो हम कॉफी के ही डिफरेंट डिफरेंट शेड्स बनाएंगे। तो जो फर्स्ट लेयर है वो सबसे ज्यादा लाइट होगी, means very less coffee and more of water. और हमें पूरी शीट को लाइट शेड से पेंट करना है। आप कोई फ्लैट ब्रश ले लेंगे तो आपको इजी रहेगा। और हमें अपनी शीट को बार बार रब नहीं करना है, नहीं तो शीट फट जाती है।
तो जो हमारी फर्स्ट लेयर थी वो सबसे लाइट थी। अब हम एक शेड और बना रहे हैं, उसमें हमें इक्वल प्रपोर्शन रखना है वाटर का और कॉफी का। तो जो हमारी सेकंड शेड है वो थोड़ा सा डार्क होगा और जो सारे पेटल्स हैं हमारे और बीच में जो सर्कल है, मीन्स आपको कंप्लीट सनफ्लावर सेकंड शेड से पेंट करना है। बैकग्राउंड हमारा लाइट ही रहेगा। जो हमने पेटल्स बनाए थे हमें पहले आउटलाइनिंग करनी है उसकी, उसके बाद हम कलर को फिल करेंगे। अगर COFFEE painting आपकी थोड़ी सी मेसी भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ठीक हो जाएगी। बस आप कोशिश करें कि पहले आप आउटलाइनिंग करें, उसके बाद अंदर कलर फिल करें। उसके बाद हमें एक लाइन ऑफ हॉरिजन बनानी है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है आपको ग्रास और स्काई दिखाने के लिए। उसके बाद हम थर्ड शेड बनाएंगे, इसमें हमें ज्यादा कॉफी लेनी है और थोड़ा कम वाटर, तो ये शेड थोड़ा सा डार्क बनेगा। इस डार्क शेड से हमें पतले ब्रश से स्टैंडिंग लाइंस डाल के पेटल्स के अंदर शेडिंग करनी है।
उसके बाद हमें लोअर पार्ट से स्टैंडिंग लाइंस डालनी है ग्रास दिखाने के लिए, और जो हमारा पेंट बचा हुआ है, मतलब कॉफी बची हुई है, उसको हमें ब्रश में लेके ब्रश को टैप टैप करना है ताकि कुछ डॉट्स आ जाए हमारी शीट के ऊपर। Enjoy the process. And उसके बाद हमें लास्ट शेड बनाना है, that is darkest. उसमें हमें बहुत ज्यादा कॉफी और बहुत कम पानी चाहिए। जो हमारा डिटेलिंग वर्क है, फाइनल जो हमारी आउटलाइनिंग होगी वो हम डार्केस्ट शेड से करेंगे। आपको एक पतला ब्रश लेना है और सिर्फ पेंसिल जहां जहां हमने चलाई थी आप उसको ट्रेस करेंगे। तो उसके बाद हमें मास्किंग टेप हटानी है। तो आपने देखा हमने बिना किसी पेंट के सिर्फ एक कॉफी के पाउच से पूरी पेंटिंग रेडी करी है। हमें डिफरेंट डिफरेंट शेड्स बनाने हैं कॉफी और वाटर के प्रपोर्शंस को चेंज करके। सबसे पहला जो शेड था वो था more of water and less of coffee. उसके बाद हमने कॉफी और वाटर का इक्वल प्रपोर्शन डाला था। अब आप देख सकते हैं शीट पहले व्हाइट थी और हमने सिर्फ कॉफी की मदद से पूरी पेंटिंग रेडी करी है। तो आपको बस कॉफी और वाटर के प्रपोर्शंस को चेंज करना है। उसके बाद हमें अपनी पेंटिंग को वार्निश करना है ताकि वो ज्यादा टाइम तक लाइफ रहे उसकी। जब भी हम नेचुरल पिगमेंट से पेंट करते हैं तो उसे वार्निश करना जरूरी है क्योंकि फिर उसकी लाइफ कम हो जाती है। तो आप नॉर्मल एक्रेलिक वार्निश या फिर फिक्सेटिव भी यूज कर सकते हैं। And our artwork is ready. आप देख सकते हैं वार्निश करने के बाद इसमें अलग से शाइन आ जाएगी।
तो आज हमने COFFEE painting से एक सनफ्लावर सीखा। आप लोग ज़रूर अपने आर्टवर्क मेरे इंस्टा हैंडल पर शेयर करें। Thank you so much for watching and do subscribe my channel Art Khazana with Parul.